देख रहे हैं आप बिहार में विपक्षी नेता करेंगी बड़ा शक्ती प्रदर्श अंच्रिया मिशन 24 को लेकर एक बाद फिर विपक्ष को एक मंच पढ़ लाने की कवाइद शुरू हो गई है वहीं इसके अगवार नितीश कुमार बड़े नजर आ रहे हैं आपके बता देए कि सुत्रों के मताबिक करनाटर फ्रुनाओं की बाद विपक्षी नेताओं की बैठाक पत्नामी 17 या 18 मई को हो सकती है अभी तो इसका आधिकारिक अनौंस्मेंट नहीं हुआ है पत्नामी विपक्ष की बैठक का प्रस्ताव मताबैनर जी रही नख़ था जब नितीश कुमार उसे मिलने को लग्वा देने के लिए उनसे मिलने आई अगर इस बैठक की करें तो इसमें शरत पवार और उधर ठाकरे के शामिर होने की चर्चाबी सुर्खियों में है इनके अलावा कॉंप्रेस अधियाक्ष मलीका जुट खडगी विपश्यम बंगाल की सीम, अप्दाबैनल जी, सबार अधियाक्ष रखिलेश यादव, दिली के सीम अधियर के जिवाल योंके पर दिनी थी, वाम नेता, सीतराम, ये चोरी और डी, राजा के भी बैठक में शा सुतरों के मताबिक नितीश कुमार के जल्द ही उडिशा के सीम नविन परतनायक और घारखन के श्रियम हिमन सुरेन से भी मिलने की संभाव ना है जी, हम ने कहा कि जैसा कि Frame कहा मैंने, क अभी तक मुलाकात के सलसला चुआ ज्ट रही है, तो मुलाकात आगे भी मुलाकात के सम्हाबना है ये नेता भी बैठक में शामिल हो सकते हैं कर्णाटक पिधान सभाग चुनाव के कारण बैठक माई के तीसरे हफते में की जा रही है दरसल इस चुनाव में कॉग्रे समेथ कई अन्य दल के नेता अभी चुनाव प्रचार में व्यस्त हैं चुनाव प्रशा ज़रूरी है रही है, करनाचक विधान सभाव चुनाव 10 माई को होंगे और नतीजा 13 माई को आशाएंगे देखें तो ये बैठक नितीश कुमार के लिए बेहत ही खास होने जा रहा है इसके वज़ा से ये है कि इस बैठक में ना सिर्फ विपक्षी एक जुटता पर अपचारिक मोहर लग सकती है बगर नतीश कुमार विपक्ष के सन्योजप या फिर परधान मंत्रियों में बार भी खोशित हो सकते हैं अलाकर नतीश कुमार के लिए विपक्षी दलों को साधना किसी बड़े चुनाफी से कम नहीं है क्योंकि विपक्ष में सीन बटवाडे को लेकर विवाद हो सकता है खास कर कॉंग्रेस और अन्य दलों के बीच सामांचियस बैठाना नतीश कुमार के लिए बड़े चुनाती होगी अगर नतीश कुमार ने इस बाधा को बार कर लिया तो फिर 2024 ने भाजपा का मुकाबला एक जुट विपक्षी से देखने को मिल सकता है अब देखना यह है कि सब्दाब ठक में क्या देखने को पुलता है खायब रिपोर्टी इंद्खिसरक रिपोर्ट के साथ फिर होगी आपसे बुड़काजी दीजिए जास्ति नमस्क्राइब